इंशाअल्लाह मार देंगे। कोई ये ना समझे कि हुकूमत मोदी की है, योगी की है, नहीं, हमारे दिनों पर राज सिर्फ मुस्तफ़ा जानी रहमत का चलता है। इंशाअल्लाह अनकरीब मारेंगे। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह।
केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है। शायद ये बात ये कट्टरपंथी तत्व भूल गए। उत्तर प्रदेश के पुलिस ने माकूल इलाज किया है।
प्रयागराज में एक सनसनी फैला देने वाला मामला सामने आया है। सिविल लाइन से करछना जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक बस सेवा में यात्रा कर रहे इंजीनियरिंग के छात्र Lareb hashmi और बस के कंडक्टर हरिकेश विश्वकर्मा के बीच बस के किराए को लेकर विवाद हो गया। विवाद इतना बढ़ गया था कि इंजीनियरिंग के छात्र Lareb hashmi ने बस कंडक्टर हरिकेश पर धारदार चौपड़ से हमला कर दिया। हमले के बाद बस कंडक्टर की गर्दन और हाथ पर चोट आई और बस में अफरा तफरी मच गई। आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉनिक बस जैसे ही प्रयागराज नैनी के इंजीनियरिंग कॉलेज के गेट के सामने पहुंची थी, इस समय ही इंजीनियरिंग के छात्र ने कंडक्टर पर हमला किया था। जब तक बस में मौजूद दूसरे छात्र और चालक को समझ पाते, तब तक छात्र बस से उतरकर फरार हो गया। यही नहीं, ऐसा बताया जा रहा है कि भागते हुए छात्र ने जमात अभी जिंदा है और अल्लाह अकबर के नारे भी लगाए। वहीं इस मुद्दे को लेकर राजनीति भी तेज हो गई है। जहां एक तरफ विपक्ष सरकार पर कानून व्यवस्था को लेकर हमलावर है, तो बीजेपी भी मामले पर लगातार एक्टिव मोड में जवाब दे रही है। प्रयागराज कांड पर बीजेपी प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी का सीधे तौर पर कहना था कि मोदी योगी सरकार ऐसी समस्या को अपने पैरों पर खड़े नहीं होने देगी।
प्रयागराज की घटना बेहद स्तब्ध करने वाली, चौंकाने वाली और आक्रोश उत्पन्न करने वाली है। लंबे समय तक मजहबी तुष्टिकरण की राजनीति ने रेडिकलाइजेशन की इस वैश्विक समस्या को पूरे देश में पनपने का एक माकूल अवसर दिया था, लेकिन अब केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार और उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है। शायद ये बात ये कट्टरपंथी तत्व भूल गए हैं। उत्तर प्रदेश के पुलिस ने माकूल इलाज किया है। अब इस तरह की सोच रखने वाला व्यक्ति जीवन भर अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पाएगा। उत्तर प्रदेश के पुलिस ने एनकाउंटर में गोली मार करके गिरफ्तार करने का काम किया है। ऐसी सोच पनपने नहीं दी जा सकती। ये सोच समाज और देश के विरुद्ध है।
बहरहाल इस पूरी घटना की पुलिस जांच कर रही है और पूरे प्रदेश क्या पूरे देश में इस घटना को लेकर सनसनी का माहौल है। मामले में आगे और क्या कुछ बातें सामने आती हैं, ये देखने वाली बात होगी। समझ श्रीवास्तव के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, UP Tak.